All right, gate exam एक बहुत ही important exam है, एक engineer के career के लिए, और आप लोग का डर लगना बहुत दो obvious है, अभी के time पे मैं आप लोग की feeling समझ सकता हूँ, बहुत लोग को quit करने का मन करेगा, आप जो भी subjects पढ़ रहे हो, आपको concept याद रहेंगे की नहीं, आप revision करने के बाद भी formulas याद रख बहुत सरे सवाल है, जिस वैसे आपको quit करने का मन करेगा, यह journey, पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, IIT के professor जो भी gate exam frame करते हैं, हमेशा यही कोशिश करते हैं, कि basics पे वो सवाल पूचे हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप gate exam से भार आखे बताओगे, कि maximum questions ऐसे थे जो कभी आ ही नहीं थे, आप यह reason पका बना सकते हो कि concept पता था पर वहाँ पे apply नहीं कर पाया, अगर आप सोच रहे हो कि आपको हर subject में excellence achieve करना है, ठीक है मैं हमेशा बताता हूँ, subject में excellence achieve करो, पर हर subject में excellence achieve नहीं कर सकते, तो all India rank 1 भी आना है, या फिर double date rank भी अगर निकालना है, तो भी हर subject में best होनी की जरूरत नहीं है, अगर आप हर subject में average होके, तो भी काम बन सकता है, आपको gate exam में question समझ में आना चीए, कि question कौन सा choose career solve करने के लिए, और कौन से question skip करके आगे जाओ, difficult questions, या फिर जो आपसे बनी नहीं सकते थे, वो आपको identify करने आने चीए, question देखकर लेने की ability होनी चीए, और वो ही ability होगी, उसी इंसान में होगी, जो fearless होगा, अगर आप subject में excellence भी achieve करोगे, अगर आप डरते हो exam से, तो आप कैसी question पढ़ने की हिम्मत करोगे, कैसी question को judge कर पाओगे, कि ये मैं बना सकता हूँ, ये फिर नहीं बना सकता हूँ, आपके मन में timer का ख्याल होगा, आपके career का ख्याल होगा, आपके future का ख्याल होगा, ऐसे बहुत सारे ख्याल आपको सताएंगे, और आप तीन घंटे waste हर कर आ सकते हो, आपको बनना है fearless, आपको fastest नहीं बनना है, आपको strongest नहीं बनना है किजी subject में, आपको बनना है fearless, जंगल में भी, king of the jungle जिता होता है क्या वो tallest जिराफ होता है, strongest होता है elephant पर हम king of the jungle मानते हैं lion को, lion खुद से बोल-बोल के नहीं बताता कि मैं best हूँ, मैं best हूँ, वो fearless है, हम देखते हैं उन्हें, हम observe करके हमने बता दिया कि ये king of the jungle है, स्टीव जॉब को उसके company के इनसान ने पूछा, मैं यहाँ पर IC design करता हूँ, वो best graphical designer वहाँ पर बेटा है, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, तुम क्यों सब का credit ले रहे हो, क्यों तुम्हें सब apple का best समझते हैं, स्टीव जॉब ने बताया, यह best musician हो सकता है, यह best guitarist हो सकता है, यह best drummer हो सकता है, पर मैं orchestra संभालता हूँ, मैं orchestra चलाता हूँ, उस 65 questions को, जो best तरीके से manage करेगा, वो बनेगा under 100 rank claim करने वाला person, हो सकता है, वो सारे लोग, हर subject में best ना हो, या फिर जिनका rank खराब आया हो, अबाव 500 आया हो, या फिर अबाव 1000 आया हो, उसमें से भी बहुत सारे लोग होगे, जो subject में excellence एचिव के होगे, बहुत सारे subjects में, पर वो, वो 65 questions शायद से manage नहीं कर पाए, ठीक है, fearless बनना है, और journey से यह शुड़वात होती है, gate exam में जाके कोई fearless नहीं बनेगा, अभी से fearless बनना है, जो अभी fearless रहेगा, यह सरे ख्यालों से, कि मैं revision कैसे होगा, मैं formula याद रख पाऊंगा कि negative exam के दिन, अपने काम से काम रखो, कर पाऊगे, नहीं कर पाऊगे, वो बात की बाते fearless रहो, lion अपने हर fight में 100% देता है, बहुत बार वो घायल भी हो जाता है, शायद से मर भी जाता है, पर, कुत्ते बिल्ली की मौत नहीं मरता, शेर की मोत मरता है, fearlessly लड़ता है, इसलिए हम उसे king of the lion कहते है, king of the jungle कहते है, ठीक है, तो जर्णी में बने रहना important है, और यही quality लेके जाएगी आपको, best rank achieve करने के लिए, केट exam के दिन, मिसायद से motivational speech है, feel good speech नहीं है, feel good speech में और motivational speech में, जमीन आसमान का फरक होता है feel good में हम बताते हैं कि तुमसे हो सकता है तुमसे हो सकता है motivation में बताते है कि तुमसे क्यों हो सकता है मैंने आपको बताया कि तुमसे क्यों हो सकता है ठीक है तो motivational speech देना कोई problem नहीं है बहुत लोग बोलते हैं कि motivation से कुछ नहीं होता है motivation से ही होता है feel good से कुछ नहीं होता है तो दोनुँ चीजों को confuse मत करो बहुत लोग को भहुत सारे चीजों में clarity नहीं है इसलिए वो भी confuse है इसलिए और उको भी confuse कर रहे है मैं hope कर रहा हूँ क्या fearless बनोगे ठीक है fearless ही की है gate exam को crack करने की वो ही इनसान manage करेगा 65 question best way में best नहीं होगे हर subject में तो भी चलेगा अगर best होते तो अननेसरी अपना ego लाते question में और अननेसरी अपना उस subject का question आने पर अपना time best करके रख दे दे उस 3 घंटे के अंदर अगर average हो और subject में तो जादा अच्छा है और क्या बताओ तुम लोग को अभी इतना बता दिया हूँ अभी prepare करो और हम फिर मिलते हैं किसी वीडियो में तो इतना ही था इस वीडियो में हम फिर मिलें किसी वीडियो के साथ तिल गया है